Hello students, study medium channel में आपका स्वागत है। Bsc Nursing Entrance Exam के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं कलेक्ट किया गया है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और चैनल के साथ जुड़ जाइए, क्योंकि इस एग्जाम से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन और कोई भी अपडेट होगा सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। छोटी आंत में सर्वाधिक लंबाई वाला हिस्सा कौन सा होता है? Option A duodenum, option B jejunum, option C ileum and option D सभी एक समान होते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी इलियम। इसका लंबाई सबसे ज़्यादा होता है छोटी आंत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटी आंत्र की संरचना जेजुनम तथा इलियम के आपसी संबंध हेतु कहा गया कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए जेजुनम ऊपरी भाग में तथा इलियम निचले भाग में होते हैं। ऑप्शन बी जेजुनम का व्यास कम तथा इलियम का व्यास अधिक होता है। ऑप्शन सी जेजुनम मोटी परत तथा इलियम पतली परत वाली होती है। ऑप्शन डी जेजुनम में बड़े तथा इलियम में छोटे विलीज पाए जाते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी जेजुनम का व्यास कम तथा इलियम का व्यास अधिक होता है, ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटी आंत की संरचनाओं को निम्न में से कौन सी उत्तकीय परत द्वारा नहीं ढका जा सकता? Option A peritoneum, option B collagen fibre, option C मांसपेशी एंड ऑप्शन डी म्यूकस परत। तो इसका आंसर होगा option B collagen fibre. Okay, next question है, छोटी आंत की तुलना में बड़ी आंत की भित्ति कैसी होती है? ऑप्शन ए अधिक चौड़ी, ऑप्शन बी अधिक संकरी, ऑप्शन सी एक समान एंड ऑप्शन डी उपरोक्त सभी संभव। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए अधिक चौड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण कॉलमनर एपिथेलियम हेतु कहा गया कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए कोशिका की लंबाई चौड़ाई की तुलना में अधिक होती है। ऑप्शन बी कोशिका की अनेक परतें पाई जाती है। ऑप्शन सी मिश्रित कोशिकाएं पाई जाती है एंड ऑप्शन डी केंद्रक चिपचिपा तथा गाढ़ा होता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी कोशिकाओं की अनेक परतें पाई जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सीलिया की गतिविधि के दौरान कितनी अवस्थाएं पाई जाती है? ऑप्शन ए अचानक अवस्था, ऑप्शन बी प्रभावी अवस्था, ऑप्शन सी रिटर्न अवस्था एंड ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कायिकी महत्वता रूप से एक सेकंड में सीलिया कितनी बार गति करती है? ऑप्शन ए दस से बीस बार, ऑप्शन बी एक से दो बार, ऑप्शन सी पाँच से दस बार एंड ऑप्शन डी पचास बार। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए दस से बीस बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीलिया गतिविधि के दौरान उत्पन्न तरंगे क्या कहलाती है? तो सीलियों की जो गतिविधि होती है उसके दौरान कुछ तरंगे निकलती है। Option A फ्रियोक्रोम, option B parachrome, option C metaconal and option D autoconal. तो इसका आंसर होगा option C metachronal. Okay, next question है, निम्न में से कौन सी संरचना आमाशयी भाग में नहीं पाई जाती? Option A fundus, option B head, option C body and option D pylorus. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी हेड, ये नहीं पाए जाते आमाशयी भाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन से, आमाशय के फंडस वाले भाग में सामान्यतः किसकी उपस्थिति देखी जाती है? ऑप्शन ए द्रव की, ऑप्शन बी जठर रस की, ऑप्शन सी भोजन की एंड ऑप्शन डी गैस की। तो answer is option D gas की। आमाशय के फंडस वाले भाग में गैस की उपस्थिति होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से, आमाशय के कौन से भाग में जठर ग्रंथियां उपस्थित होती है? Option A cardiac, option B pylorus, option C fundus and option D body. तो answer is option D bodies. आमाशय के बडीज भाग में जठर ग्रंथियां उपस्थित होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमाशय के बाहरी वाले भाग में कौन सी स्राव कोशिका उपस्थित होती है? ऑप्शन ए क्यूकस कोशिका, ऑप्शन बी पेप्टिक कोशिका, ऑप्शन सी पैराइटल कोशिका एंड ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। मतलब आमाशय के जो बाहरी वाले भाग होते हैं उसमें क्यूकस, पेप्टिक और पैराटाइल तीनों कोशिकाएं उपस्थित होती है जो स्रावण का काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमाशय की संरचना में ऊतकों की कुल कितनी परतें पाई जाती है? Option A four, option B three, option C five and option D two. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए फोर। आमाशय की संरचना में कुल चार ऊतक पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमाशय की संरचना में किस प्रकार की मांसपेशियां पाई जाती है? ऑप्शन ए लंबवत, ऑप्शन बी तिर्यक, ऑप्शन सी गोलाकार एंड ऑप्शन डी सभी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी सभी। मतलब आमाशय के संरचना में लंबवत, तिर्यक और गोलाकार तीनों टाइप की मांसपेशियां देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटी आंत के विभिन्न भागों हेतु कहा गया कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए ऊपरी भाग गतिशील होती है छोटी आंत की, ऑप्शन बी निचला भाग स्थिर होता है, ऑप्शन सी अंतिम भाग इलियम होता है एंड ऑप्शन डी सबसे छोटा भाग जन्म होता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी अंतिम भाग इलियम होता है। बस यही सही है। ऊपरी भाग गतिशील नहीं होता, निचली भाग स्थिर भी नहीं होता है और छोटा भाग जन्म भी नहीं होता है। छोटी आंत की सिर्फ अंतिम भाग इलियम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन तंत्र संरचना डिओडिनम की सामान्य लंबाई कितनी होती है? Option A ten centimetre, option B ten inch, option C twenty five inch and option D twenty five M M. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी टेन इंच। डिओडिनम सिर्फ दस इंच की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन तंत्र संरचना डिओडिनम का अग्नाशय से जुड़ाव अंग्रेजी वर्णमाला के कौन से अक्षर के समान होता है? मतलब उसका शेप जो होता है वो A B C D Z के बीच में कौन सा लेटर के समान होता है? Option A C, option B J, option C D and option D P. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए सी।
मतलब अग्नाशय के साथ जो डिओडिनम जुड़ी होती है वो इस शेप में जुड़ी होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन तंत्र संरचना डिओडिनम में कुल कितने भाग पाए जाते हैं? Option A two, option B four, option C three and option D one. तो आंसर होगा option B four. Next question है, पाचन तंत्र संरचना डिओडिनम में सर्वाधिक लंबाई वाला हिस्सा कौन सा होता है? ऑप्शन ए ऊपरी भाग, ऑप्शन बी उठा हुआ भाग, ऑप्शन सी लेटा हुआ भाग एंड ऑप्शन डी नीचे आता हुआ भाग। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी लेटा हुआ भाग। डिओडिनम का लेटा हुआ भाग की लंबाई सबसे ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय में पाया जाने वाला पेरिकार्डियल द्रव कौन सी परतों के मध्य स्थित होता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए पेरी तथा मायो, ऑप्शन बी मायो तथा एंडो, ऑप्शन सी फाइलर तथा सीरस एंड ऑप्शन डी दो सीरस के मध्य। तो आंसर होगा ऑप्शन डी दो सीरस के मध्य ये आपका पाया जाता है। तो आप देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन है। तो चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो हमारे साथ जुड़ जाइए SUBSCRIBE करके, और पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। और इसी तरह हमारे साथ बने रहे। आपका नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस मैं छूटने नहीं दूंगा और कोई भी अपडेट्स होगा आप तक सबसे पहले पहुंचा दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।